हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आपका इस चैनल Technical Blog में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज UPSSSC को लेकर एक बड़ी न्यूज़ थी, तो इसलिए मैंने सोचा आपको अपडेट कर दूं, क्योंकि काफ़ी दिनों से इस पर कोई भी न्यूज़ नहीं आ रही थी। जब से दो नवंबर को धरना हुआ था उसके बाद से UPSSSC JE की अभी कोई भी न्यूज़ नहीं आई थी। तो आज इसके बारे में लखनऊ का पेपर आप देखेंगे, उठाएंगे तो वहाँ इसके पेपर में दिया हुआ है UPSSSC नई पुरानी व लंबित भर्तियों पर मंथन छब्बीस को, <clears throat> यानी छब्बीस को बैठक बुलाई जाएगी और उसके बाद मीटिंग होगी। उसके बाद हम हमको ये नहीं समझ में आता है, ये लोग मीटिंग बुलाते हैं उसके बाद फिर पता नहीं क्या होता है कि सब मामला डिसमिस हो जाता है, क्योंकि कई बार ऐसे बैठक हो चुकी है, सिलेबस तक जारी हुआ और एग्ज़ाम डेट आते आते ये लोग रिजेक्ट कर देते हैं। अब देखते हैं क्या होता है, देखते हैं पूरी न्यूज़ इन्होंने आखिर क्या कहा है। द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली के अंतर्गत नई भर्ती कार्यक्रम पर होगा विचार। तो इन्होंने क्या बताया है कि जो पेट लागू हो रहा है इस पेट पर भी ये चर्चा करने वाले हैं कि कि जो नई भर्तियां आएंगी, क्योंकि पुरानी में पेट नहीं होगा। ये आप ध्यान से सुन लीजिए, पेट जो है केवल नई भर्तियों में होगा, पहले से लंबित भर्तियों में लिखित परीक्षा और अन्य कार्यक्रमों पर होगी चर्चा। तो पुरानी भर्तियों में पेट लागू नहीं होगा, अब जो नई भर्तियां आएंगी उन्हीं में पेट लागू होगा। तो आइए देखते हैं पूरी न्यूज़ क्या है कि शासन से द्विस्तरीय भर्ती परीक्षा को मंजूरी मिलने के बाद उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को छब्बीस नवंबर को होने वाली बैठक में न्यायालयों में लंबित मामलों के साथ नई भर्ती की कार्रवाई आगे बढ़ने पर विचार की संभावना है। आयोग में नई भर्ती कार्रवाई द्वितीय स्तरीय परीक्षा प्रणाली के इंतजार में पिछले एक वर्ष से फंसी थी। अब मंजूरी के बाद नई प्रणाली के अंतर्गत भर्ती <clears throat> फाइनल किया जाना है। इसके अलावा सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा प्रयोगात्मक परीक्षा दो हज़ार उन्नीस की प्री परीक्षा का आयोजन पिछले साल तीस सितंबर व एक अक्टूबर को हुआ था। नौ महीने बाद नौ महीने बाद भी मतलब इसके परिणाम का मतलब इसका रिजल्ट आ गया, मतलब नौ महीने बाद लगभग इसका रिजल्ट आया। अब पाँच महीने से अभ्यर्थी कुछ परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं। इसी तरह वन रक्षक एवं वन्य जीव रक्षक प्रयोग प्रतियोगात्मक भर्ती दो हज़ार उन्नीस, सहायक बोरिंग टेक्नीशियन सामान्य चयन प्रतियो प्रतियोगात्मक भर्ती दो हज़ार उन्नीस तथा सहायक सांख्यिकी अधिकारी एवं सहायक शोध अधिकारी सांख्यिकी सामान्य चयन प्रतियोगात्मक भर्ती दो हज़ार उन्नीस के परीक्षा पाठ्यक्रम तथा परीक्षा योजना प्रकाशित हो चुकी है। इन पदों के लिए लिखित परीक्षा होनी है। लिखित परीक्षा लिखित लिखित परीक्षा के कार्यक्रम का इंतजार कर रहे हैं, मतलब स्टूडेंट उसके लिखित परीक्षा यानी एक कैलेंडर का इंतजार कर रहे हैं, आखिर कब इसका एग्जाम होगा। सम्मिलित अवर अभियंता एवं उपवास्तविक सामान्य प्रयोगात्मक भर्ती दो हज़ार सोलह, ये दो हज़ार सोलह UP triple S C J E के बारे में इन्होंने कहा है। और उसके बाद तथा सम्मिलित अवर अभियंता संगणक एवं फोरमैन सामान्य चयन प्रयोगात्मक भर्ती 2018 यानी 2018 UP triple S C J यहाँ से इसके बारे में यहाँ तक इसी के बारे में दिया हुआ है। आवेदक भी परेशान है। होम्योपैथिक फार्मासिस्ट सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2019 का परिणाम भी लंबित है। आयोग के चेयरमैन प्रवीण कुमार ने बताया कि 26 नवंबर को होने वाली बैठक में भर्ती कार्रवाई शुरू होने पर चर्चा होगी। कोरोना संक्रमण की वजह से जब लिखित परीक्षा आदि नहीं हो सकती, मतलब लिखित परीक्षा आदि ये बता रहे हैं नहीं हो सकी। उसके बाद अब नई व पुरानी भर्तियों पर कार्रवाई तेज़ी से बढ़ाई जा रही है। आयोग की कार्रवाई का कैलेंडर भी तैयार करेगा। तो अब ये मीटिंग करेंगे, उसके बाद कैलेंडर तैयार करेंगे। देखो क्या होता है आगे। 26 तारीख को ही अगर कोई न्यूज़ आती है तो मैं आपको अपडेट करूंगा कि आखिर क्या है, ये कैलेंडर जारी करेंगे कि ये पेपर में फिर छाप के फिर बैठ जाएंगे चार छः महीने के लिए। देखते हैं क्या होता है। Okay, thank you.